हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक मेहनत में हम दो नाश्ता की रेसिपी बना लेंगे, क्योंकि बहुत ही आसानी तरीके से बन जाएगी और काफ़ी हेल्दी भी है। तो ये देखिए, आज हम बनाएंगे uttapam और dosa, तो जो कि एक ही बैटर से हम दो नाश्ता बनाएंगे, जो कि एक मेहनत में जिसे dosa खाना है वो dosa खाए, जिसे uttapam खाना है वो uttapam खाए, या एक दिन आप uttapam खिलाइए और एक दिन आप dosa खिलाइए। तो एक मेहनत में हम दो रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए बनाने के लिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ले रही हूँ, ये देखिए 1 कप के करीब यहाँ पे मैं चावल ले रही हूँ। ये मेरा कच्चा चावल है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। हाफ कप यहाँ पे उड़द की दाल है, धुली वाली उड़द की दाल है, और उससे हाफ कप यहाँ पे मैं ले रही हूँ अरहर की दाल। तो इस तरह से सारे को मिक्स करके अच्छे से 2-3 पानी से इसे धो लीजिए और इसे ओवरनाइट के लिए सोख के लिए हम रख देंगे। तो इसके मैं एक साथ भिगो रही हूँ, आप चाहे तो अलग अलग भी भिगो सकते हैं। तो इस तरह से रात भर भीग चुकी है, अब ये सुबह हो चुकी है। देखिए अब चलते हैं नाश्ता बनाने की तैयारी करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे एक मिक्सी जार ले रही हूँ, पानी निकाल लिया मैं चावल का। अब इसे मिक्सी जार में सारे को चावल अलग करके पानी से हम इसे मिक्सी जार में डाल लेंगे। तो इस तरह से डाल लीजिए सारे को, चावल और दाल को जितने भी है। इसमें हाफ टेबल स्पून मैं नमक डाल रही हूँ, ये छोटे चम्मच से हाफ टेबल स्पून है। तो इस तरह से देखिए एकदम फाइन पेस्ट हमने इसका तैयार कर लिए है। ये देखिए जितना हो सके इतना बारीक हमने इसे पीस लिया है। अब इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे, मिक्सिंग बाउल में। तो ये देखिए इस तरह से, और जार में जो लगी हुई है उसे भी हम थोड़ी सी पानी दे के निकाल लेंगे और इसे रेस्ट के लिए 10 मिनट के लिए रख दें। अगर आपके पास टाइम है तो आधे घंटा भी रख सकते हैं। आइए देखिए 10 मिनट हो चुकी है। अब हम इसमें एकदम बारीक का कद्दूकस करके यहाँ गाजर ले रही हूँ, एकदम बारीक काट के शिमला मिर्च ले रही हूँ और बारीक हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक ले रही हूँ 1/6 के चम्मच के करीब। तो एकदम बारीक, जितनी बारीक हो सके उतनी बारीक काट लीजिए। अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज डाल सकते हैं, एक बारीक एकदम चॉप करके। तो अब थोड़ी सी पानी इसमें मैं डाल ली हूँ। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। तो कुछ इस तरह का हम बैटर तैयार करेंगे। देखिए ये काफ़ी अच्छी तरह से। तो इस तरह से अब हम एक फ्राई पैन लेंगे या आप तवा भी ले सकते हैं। तो इसमें हल्की सी ऑयल डालेंगे हम, जो कि एकदम 1/6 या 8 चम्मच के करीब है थोड़ी सी तेल। इसमें थोड़ी सी एक चुटकी सरसों के दाने डालूंगी और एक चुटकी इसमें सफ़ेद तिल और ये 2 से 3 कड़ी पत्ते। ये मेरे बड़ी कड़ी पत्ते इसलिए मैं इसे तोड़ दी हूँ, आपको छोटी छोटी है तो आप साबुत डाल सकते हैं। अब इसमें इस तरह से हम बैटर को डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से, तो इस तरह से आप इसे डालिए। तो इस तरह से एक uttapam तैयार करेंगे हम। तो इस तरह से डाल के uttapam तैयार कर लीजिए। अब इसे डालने के बाद हम इसे कवर कर लेंगे। तो इसे 1 मिनट के लिए इसे कवर कर लीजिए और गैस का फ्लेम लो रखें। तो इसे जब तक हम पकाएंगे जब तक कि ऊपर ड्राई ना हो जाए। तो इस तरह से देखिए ऊपर ड्राई हो चुकी है। अब इसे हम थोड़ी सी पलट के सेक लेंगे।
ये देखिए इस तरह से थोड़ी सी पलट के सेक लीजिए, वैसे ज़रूरत नहीं, फिर भी आप सेकना चाहते तो सेक सकते हैं पलट के। तो ये देखिए uttapam काफ़ी अच्छी uttapam हमारे तैयार हो चुकी है। ये देखिए इधर से क्रिस्पी भी है और हेल्दी भी है, इसमें ऑयल भी कभी कोई नहीं लगाया। तो ये देखिए इस तरह से मैं एक बार और बना के बताती हूँ। हल्की सी ऑयल डालें इसमें, एकदम 2-3 बूंद के करीब ऑयल, इसमें एक चुटकी सरसों के दाने, एक चुटकी सफ़ेद तिल और 2-3 कड़ी पत्ते। तो इसे चटकने का इंतज़ार ना करें आप, ये अंदर से खुद ही चटक जाएगी। अब इस पर हम बैटर को डाल देंगे, 2 कड़ी पत्ते या 3 कड़ी पत्ते डाल के। तो अब इस पर हम बैटर को डालेंगे, बहुत ही एकदम फैलाते हुए, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बीच में इस तरह से कवर करते हुए इसे डाल लीजिए और इस तरह से राउंड शेप बनाते हुए हम इसे डालेंगे। अब इसे कवर करके हम पका लेंगे 1 मिनट तक। गैस की फ्लेम लो रखें और जब पक जाए तो मीडियम फ्लेम में हम पलट के इसे हल्का सा सेक लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये हमारा नाश्ता तैयार है। तो इस तरह से अब हम इसी बैटर से हम डोसा बना लेंगे। अगर आपको डोसा पसंद है तो डोसा बना लीजिए, और जिसे uttapam पसंद है तो वो uttapam बना लीजिए, या अगर आप एक दिन uttapam बना लीजिए, एक दिन डोसा बना लीजिए सेम बैटर से। तो देखिए इस तरह से ये बन चुकी है। तो इस तरह से हम देखिए ये सारे मैं नाश्ता बना ली हूँ। तो ये इस तरह से आप uttapam बना सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से, बगैर ऑयल का नाश्ता। तो अब हम डोसा बनाते हैं। तो डोसा बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक तवा ले रही हूँ। तो तवा में यहाँ पर थोड़ी सी तेल डाल लीजिए 1/4 के करीब। तो तेल डाल के अब हम इसमें थोड़ा सा टिश्यू पेपर या कपड़े से आप पोंछ लीजिए अच्छे से। अब इसमें थोड़ी सी गर्म मीडियम फ्लेम में इसे गर्म कर लो। अब थोड़ी सी इसमें पानी के छिड़काव करके इसे ठंडा कर लीजिए, क्योंकि गर्म तवे में नहीं बनती है डोसा। तो इस तरह से पानी का छिड़काव करते हुए ठंडा कर लीजिए। अब हम इसे फिर से पोंछ लेंगे पानी को। अब जो बैटर हमने रखी थी तो बैटर को हम इसमें बहुत ही आसानी तरीके से इस तरह से डालेंगे और उसे हम स्मूथली जिस तरह से डोसा फैलाते हैं उस तरह से फैला लीजिए। तो ये देखिए तो सेम सब्ज़ी का पता भी नहीं चल रहा है कि हमने इसमें सब्जियां डाली हैं और इसमें डोसा भी बन गया। तो इसलिए सब्ज़ी वाली डोसा भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से डोसा भी बन चुका है। अब हम इस पर से थोड़ी सी ऑयल लगा सकते हैं। अगर आपको ऑयल नहीं खानी है तो बगैर ऑयल के भी बना सकते हैं। अगर ऑयल डाल सकते हैं तो थोड़ी सी ऑयल डाल लीजिए, अगर नहीं भी डालेंगे आप तो ये पक जाएगी। तो इस तरह से बगैर ऑयल का भी बना सकते हैं और ऑयल डाल के भी बना सकते हैं। तो अब इसे हम मीडियम फ्लेम में थोड़ी देर पका लेंगे और ये काफ़ी क्रिस्पी हमारा डोसा तैयार हो जाए। ये देखिए ये काफ़ी क्रिस्पी डोसा तैयार है। तो इस तरह से डोसा आप हरी चटनी के साथ या मूंगफली की चटनी के साथ या चने की दाल की चटनी के साथ आपको जो पसंद है वो चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं आप। तो इस तरह से दो नाश्ता हमने आज तैयार कर लिया एक ही बैटर से। तो इस तरह से देखिए आप बना सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से ये नाश्ता। तो इस तरह से आप बना सकते हैं, एक दिन ये एक दिन वो। नेक्स्ट डे सेम ही प्रोसेस से हमने सेम ही मटेरियल से सारा कुछ बना लिया। तो इस तरह से बनाने के लिए अगर आपको बनानी वीडियो देखते हैं तो आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो सब्सक्राइब कर लीजिए, और Facebook से देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और मेरी रेसिपी कैसी लग रही है मैसेज करके ज़रूर बताएं। अच्छी लग रही है तो आप लाइक शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ, रिलेटिव के साथ। और अगर नहीं अच्छी लग रही है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ना बिना ऑयल का हेल्दी नाश्ता तैयार कर सकते हैं। एवरीडे अलग अलग नाश्ता आप बना सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए और खाइए और हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन से सिटी से आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं। तो इस तरह से बनाइए और खाइए। Thank you watching my video, bye bye, take care. तो मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ। See you.